Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So प्यारे बच्चों, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं, अपना टॉपिक है प्लेन इन 3D और you can say plane in three dimension geometry. तो सबसे पहले आप जानना चाहते हैं एज एन इंट्रो कि ये भाई प्लेन होता क्या है। प्लेन को हिंदी में समतल कहते हैं या प्लेन को हिंदी में तल कहते हैं। जिस स्क्रीन पर आप एक ये वीडियो देख रहे हैं वो एक प्लेन है। क्या है बच्चों? वो एक प्लेन है। जिस स्क्रीन पर आप ये वीडियो देख रहे हैं वो एक प्लेन है। जिस कॉपी में आप नोट्स बना रहे हैं वो भी एक प्लेन है। ओके, एक प्लेन है। अब प्लेन का मतलब क्या होता है? प्लेन का मतलब ये होता है कि अगर आप कोई प्लेन है तो उसमें आप कोई दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन खींचते हैं तो वो लाइन का हर एक पॉइंट इवनली यानी कि समान रूप से उसी प्लेन पे होगा। ठीक है ना? मतलब आप अगर कोई लाइन खींच रहे हैं तो उसका हर एक पॉइंट उस प्लेन पे लाई करेगा। So a plane is a surface that the line joining any two points on it lies entirely on it. एक ऐसी सरफेस जिसमें दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन पूरे तरीके से, पूरे तरीके से उस प्लेन के अंदर रहे, उसे हम क्या कहते हैं? प्लेन कहते हैं। क्लियर हो गया? कोई दिक्कत?
नहीं।
उसे हम प्लेन कहते हैं। अगर दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली line, a plane is a surface that the line joining any two points on it lies entirely on it, मतलब दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन पूरे समग्र रूप से, संपूर्ण रूप से उस प्लेन के अंदर हो। The plane can be determined by, एक प्लेन को बनाने के लिए कई तरीके हैं। ओके, एक अब द प्लेन, अब एक प्लेन को कैसे बनाया जा सकता है, डिटरमाइन कैसे किया जा सकता है? भाई हो सकता है उस प्लेन के अंदर दो इंटरसेक्टिंग लाइन हो, दो क्या कई सारी हो सकती हैं, और ये ऑल लाइन कोप्लेनर होंगी। क्या होंगी?
खूब
कोप्लेनर होंगी, ठीक है ना। दो पैरेलल लाइन भी हो सकती हैं प्लेन के अंदर, हाँ भाई बिल्कुल हो सकती हैं। प्लेन के अंदर दो क्या दस पैरेलल लाइन भी हो सकती हैं। Okay, a line and a point outside it, एक कह रहा है कि एक लाइन में पॉइंट है और एक a line and a point outside it, एक लाइन है और एक बाहर एक पॉइंट है, and three non collinear point, sorry ये मैंने गलत बना दिया, पॉइंट यहीं पर। ओके, एंड, uh, तीसरा जो है लास्ट, तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट, ये देखिए ये तीनों पॉइंट नॉन कोलिनियर है, एक ही लाइन में नहीं है, इनको भी होके हम प्लेन को डिस्क्राइब करेंगे। तो इसको, इसका मतलब क्या है, ये जो हमने लिखा है इसका मतलब ये कि हम प्लेन की इक्वेशन क्या क्या पढ़ने वाले हैं। एक ऐसे प्लेन का इक्वेशन जिसमें दो इंटरसेक्टिंग लाइन होंगी, एक ऐसे प्लेन का इक्वेशन जो कि दो पैरेलल लाइन को कंटेन करेगा, एक ऐसे प्लेन का इक्वेशन जिसमें तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट होंगे। ओके, इन सारी चीज़ों को लेकर के हम प्लेन के अलग अलग इक्वेशंस बच्चों पढ़ने वाले हैं। ओके, अब प्लेन के इक्वेशन को पढ़ने के पहले प्लेन की पहचान समझ लो आप, प्लेन की आइडेंटिटी, कि भाई प्लेन की पहचान क्या होती है। ओके, तो गाइस हम बात कर रहे थे आइडेंटिटी ऑफ प्लेन। बेटा देखो प्लेन की जो पहचान है, मेन प्लेन की पहचान क्या है बेटा? प्लेन को पहचानने के लिए दो चीज़ों की जरूरत होती है। एक, प्लेन किस पॉइंट से जा रहा है, ठीक है ना, कोई एक पॉइंट है प्लेन और इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर यूजुअली आप क्या लेते हो, ए वेक्टर। क्या लेते हो बेटा? ए वेक्टर।
ए
अब बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, प्लेन की मेन पहचान है उसका नॉर्मल वेक्टर। ये बेटा प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक वेक्टर जाता है बेटा, इसको हम बोलते हैं एन वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
एन कैप अच्छा एन
एन कैप नहीं बेटा, ये एन वेक्टर है। हाँ, एन कैप भी होगा इसका। अगर आप इसका यूनिट वेक्टर निकालोगे बेटा यहां तक का, तो इसका एन कैप भी एग्जिस्ट करेगा, इसका एन कैप भी एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है? तो ये बेटा प्लेन की मेन पहचान है। क्लियर है? हम्म, ये प्लेन की मेन पहचान है आपका एन वेक्टर। जिसे मान लो बेटा, एक मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कोई एक्स वाई प्लेन है, है ना, एन वेक्टर है, थोड़ा सा कुछ चीज़ें इसमें बारे में और बता दूं बेटा। एन वेक्टर आपको कैसे दिखाई देगा बेटा? एन वेक्टर प्लेन का ए आई कैप, इसको कैपिटल ले लो बेटा, capital A I cap plus capital B J cap plus capital C K cap. ये बेटा प्लेन का परपेंडिकुलर वेक्टर कह लो या प्लेन का नॉर्मल वेक्टर कह लो, ये प्लेन का नॉर्मल वेक्टर है या परपेंडिकुलर वेक्टर है। क्लियर हो गया ना?
हाँ।
ऐसे दिखाई देगा ये इस तरीके से। ओके, चलिए थोड़े से और डिटेल स्टडी करता हूं मैं, आपको दिखाता हूं कुछ। ये बेटा मेरा एक्स एक्सेस है और ये बेटा मेरा वाई एक्सेस है। अब मान लो बेटा ये एक्स वाई प्लेन है, ये आपको दिख रहा है, ये एक्स है, ये वाई है, तो यहां पर ये प्लेन कौन सा प्लेन कहलाएगा बेटा? एक्स वाई प्लेन। क्या कहलाएगा बेटा?
X Y
X Y plane. आपसे मैं पूछूं बेटा एक्स वाई प्लेन के नॉर्मल वेक्टर कौन सा होगा? बहुत ही सिंपल है बेटा, एक्स वाई प्लेन है बेटा, तो इसके जो नॉर्मल वेक्टर जाएगा बेटा वो क्या होगा? जेड एक्सेस होगा। बोलो हाँ या ना?
हाँ।
तो भैया जब ये जेड है तो जेड के पैरेलल भी तो जेड ही बनेगा।
हाँ।
ओके, तो यदि मैं बोलूँ इसके डायरेक्शन रेशियो क्या निकलेंगे, तो ये जो वेक्टर बनेगा बेटा, इसका जो एन वेक्टर बनेगा that will be क्या होगा बेटा, ये बनेगा अपने पास में, है ना, <clears throat> डायरेक्शन रेशियो इसके नॉर्मल के क्या बनेंगे बेटा, zero I cap plus zero J cap plus K cap plus क्या बनेगा बेटा,
ठीक है।
के कैप। ओके, मतलब एक्स वाई प्लेन के जो नॉर्मल वेक्टर निकलेगा वो जेड, जेड वेक्टर निकलेगा, जेड का वेक्टर निकलेगा, और इसके नॉर्मल वेक्टर के जो डायरेक्शन रेशियो, डायरेक्शन कोसाइंस निकलेंगे वो जीरो जीरो वन होंगे।
हाँ।
क्या होंगे? Zero zero one.
One
Okay, clear?
Clear.
तो आपसे कोई पूछे कि भाई एक्स वाई प्लेन के नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज क्या है, तो एक्स वाई प्लेन के पैरेलल तो भाई जेड वेक्टर निकलेगा, जेड एक्सिस निकलेगा, तो इसके डायरेक्शन रेशियो क्या आ जाएँगे, जीरो जीरो वन।
हाँ।
तो ऐसी छोटी-छोटी टेक्निक हमको अभी पता लगानी पड़ेगी, इनका हमको यूज़ करना पड़ेगा। अब आइए इक्वेशन की ओर चलते हैं। फर्स्ट इक्वेशन बनाते हैं वेक्टर का, अ, प्लेन का। पहला जो हमारा टॉपिक है, देखिए पहला टॉपिक है हमारे पास में equation of a plane passing through a point and perpendicular to a vector. एक इक्वेशन है, प्लेन का इक्वेशन बनाना है। ये एक प्लेन है बेटा, ये एक फिक्स पॉइंट से जा रहा है बेटा। मान लो बेटा, अ, ये पॉइंट है हमारे पास में ए, ए पॉइंट है, इसका वेक्टर कितना है बेटा, ए वेक्टर है। ओके, ये फिक्स पॉइंट से जा रहा है बेटा, और ये जो है बेटा इसके perpendicular and perpendicular to a vector. तो भैया जाहिर सी बात है कि जो वेक्टर के परपेंडिकुलर है मतलब इसका नॉर्मल वेक्टर ही होगा, और क्या, क्योंकि जितने वेक्टर होते हैं बेटा इसके परपेंडिकुलर वो सारे के सारे क्या होते हैं, नॉर्मल होते हैं।
हाँ।
यस और नो, ये सारे के सारे क्या होते हैं, नॉर्मल।
यस।
अब आप कहोगे सर ये इस पॉइंट पे नॉर्मल है, कोई इस पॉइंट पे नॉर्मल हो सकता है? हाँ तो बिल्कुल हो सकता है, मैंने कब मना किया। और आपको मैंने बताया था कि अगर दो वेक्टर, वेक्टर ए और वेक्टर बी अगर पैरेलल हों तो बेटा मैंने बताया था vector B equal to K times of vector A, ये lambda times of vector A. तो अगर ये, अ, एन वेक्टर एन है तो डेफिनेटली ये के वेक्टर एन होगा, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, होने दो। क्यों भाई, कोई दिक्कत है क्या? ओके, अब देखिए भाई साहब, अब हम क्या मान लेते हैं, हम एक पॉइंट वेक्टर पी मान लेते हैं। ये देखिए पॉइंट वेक्टर पी है, और इस पॉइंट वेक्टर पी का जो डायरेक्शन पोजीशन वेक्टर है वो क्या मान लिया हमने, आर। क्या मान लिया, आर।
हाँ।
यदि मैं इसको ज्वाइन कर दूँ तो ये एक लाइन बन जाएगी जो कि प्लेन के अंदर होगी, और इसके पोजीशन वेक्टर, ये जो वेक्टर तैयार होगा that will be vector R minus vector A, final minus initial. Yes और नो।
यस।
और इसका एन के साथ एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो इस कंसेप्ट का मैं यूज करके लिख सकता हूं vector R minus vector A dot N vector equal to कितना, जीरो, क्योंकि दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट कितना होता है, जीरो होता है, right.
ज़ीरो।
R minus A dot N vector equal to zero. अब आप यदि कहते सर ये ना होता, यहाँ पे यदि ये वाला वेक्टर ले लेते तो भी देखिए कोई फर्क क्यों नहीं पड़ने वाला है, क्यों नहीं कोई फर्क पड़ता, because that time it will be vector R minus vector A dot K N equal to कितना हो जाता, जीरो। और भैया के अल्टीमेटली जीरो के नीचे चला जाता, तो vector R minus vector A फिर अगेन क्या बन जाता भाई साहब, vector N equal to zero.
क्लियर है?
Clear.
तो ये हमारा सीन तैयार हो जाता। <clears throat> इसलिए हम देख चुके हैं कि हमारे पास इक्वेशन बनेगा vector r minus a dot n equal to zero. Okay, any problem बेटा?
नहीं।
तो ये हमारे पास प्लेन का इक्वेशन, हमारा मेन जो हमारा इक्वेशन है जिसको वेक्टर फॉर्म में कहते हैं, यही है हमारा equation, vector r minus vector a dot n vector equal to zero. आपको पहचानना है भाई कि ये सब है क्या। तो वेक्टर आर क्या होता है बेटा? वेक्टर आर जो होता है वो तो point vector, position vector of variable point. क्या है ये?
Position vector.
Position vector of variable point P. Variable point P का पोजीशन वेक्टर है वेक्टर आर। ओके बेटा, वेक्टर ए क्या है बेटा? वेक्टर ए एक फिक्स पॉइंट है प्लेन के अंदर, उसका गिवन पॉइंट, मतलब पी कहीं भी हो सकता है, पी यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, बट ए एक फिक्स पॉइंट है। यस और no? Vector A is the position vector of given point, given fixed point A. Okay, N vector क्या है भाई साहब? एन वेक्टर जो है वो है normal vector to the plane, normal vector to the plane. कहिए कोई दिक्कत है क्या?
नहीं।
Normal vector to the plane. Okay, तो बेटा ये तीनों चीजें आपको याद रखनी है। ओके, तो देखिए बेटा अपने पास में ये इक्वेशन बन चुका है, vector r minus vector a dot n vector equal to zero. ठीक है, ये हमारे पास में इक्वेशन तैयार हो चुका है। आ, एक कुछ इसके, आ, अभी इसको हम कार्टेशियन फॉर्म में बदलेंगे, बट अब इसके स्पेशल केस में आपको दिखाता हूँ। बहुत मज़ेदार स्पेशल केसेस हैं बेटा इसके। एक स्पेशल केस ये है बेटा कि अगर ये प्लेन जो हमारा है बेटा ओरिजिन से जाए, किससे जाए?
Origin.
Origin से, मतलब जीरो जीरो जीरो, और जीरो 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 भैया जब जाएगा तो जो वेक्टर ए है वो क्या हो जाएगा? जीरो वेक्टर हो जाएगा, क्योंकि ओरिजिन का वेक्टर जीरो वेक्टर हो जाएगा। तो क्या बनेगा भाई साहब? Vector r minus zero vector dot n vector equal to कितना हो जाएगा? जीरो। तो r minus zero vector r vector आ जाएगा इक्वल टू कितना? जीरो। सो आंसर क्या बन जाएगा बेटा? R dot n equal to zero. Clear है? तो ये कौन सा फॉर्म है बेटा? ये है ओरिजिन से जाने वाला, origin form of a plane, of a plane.
Plane.
Clear?
Clear.
तो बच्चों देखा आपने, ये था हमारा origin form of the plane, है ना। अब बेटा थोड़ा सा इसमें हम हल्का सा और मैनिपुलेशन करते हैं, तो अभी चलिए बताते हैं आपको यहाँ पे करके। हमारे पास बेटा जो, ए, हमारा standard form of the plane निकला है, ए, point form of the plane, standard नहीं, कौन सा बेटा? Point form of the plane, point form of the plane क्या निकला है बेटा? Point form of the plane बेटा आपके पास क्या निकला है? Vector r minus vector a dot vector n equal to zero, ये है, ये आपके पास point form of the plane है। सीख लिया आपने बनाना इसको अच्छे से। अब चलो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ मैं और सॉल्व करता हूँ, कुछ और शायद निकल के आए। बेटा ये डॉट प्रोडक्ट हो गया r minus n, r into n minus a into n equal to कितना हो गया बेटा, ये जीरो हो गया। अ, बेटा r dot n equal to हो जाएगा ए डॉट एन। अब देखो बेटा क्या हो रहा है, ये क्या है हमारे पास, ये वेरिएबल पॉइंट वेक्टर है, ये क्या है हमारे पास, नॉर्मल वेक्टर है, ये हमारे पास पॉइंट वेक्टर है, फिक्स पॉइंट वेक्टर, और ये फिक्स पॉइंट वेक्टर है, और ये क्या है बेटा हमारे पास, नॉर्मल वेक्टर। बेटा ये जो फॉर्म कहलाता है इसको हम बोलते हैं dot product form of the plane, क्योंकि लेफ्ट में भी डॉट है, है ना, और, अ, और राइट में भी डॉट है। तो इसे हम vector equation of the plane in scalar product form, तो इसे हम बोलते हैं scalar product form of the plane. क्या ये समझ में आया कि नहीं आया? सो ये है scalar product form of the plane, ठीक है। अब देखिए एक बात बहुत मजे की, यहाँ पे बेटा ए डॉट एन आपको क्या प्रोड्यूस करके देगा? अरे भाई ए भी क्या है, एक कांस्टेंट वेक्टर है, एन भी क्या है, एक कांस्टेंट वेक्टर है। जब दोनों कांस्टेंट वेक्टर मल्टीप्लाई होंगे बेटा तो वो कुछ ना कुछ कांस्टेंट प्रोड्यूस करेंगे। सपोज हम लोग मान लेते हैं इसको डी कांस्टेंट है, तो बेटा vector r dot n vector is equals to कितना बेटा, डी। ये जो चीज कहलाती है बेटा इसको हम बोलते हैं standard form of the plane, standard form of the plane.
plane.
जी हाँ, मतलब आपको अगर सामान्य तरीके में प्लेन अगर कहीं किसी रूप में आएगा आपके सामने, जीवन में टकराएगा, तो वो इसी रूप में टकराएगा, ठीक है ना।
हाँ।
वो ऐसे नहीं देखेगा आपको r minus a dot n equal to n vector equal to zero, ऐसे ज़्यादातर नहीं देगा। ये बेटा एक पॉइंट फॉर्म है, ये स्पेशल फॉर्म है ये, मगर जनरल फॉर्म है ये। इसी को स्टैंडर्ड फॉर्म बोलते हैं या इसी को हम बोलते हैं जनरल फॉर्म। क्या बोलते हैं बेटा?
General form.
General form. इसी को हम जनरल फॉर्म भी बोलते हैं। तो आपको प्लेन जो है बेटा इस तरीके में आपको दिखाई देगा ज़्यादातर। क्लियर है?
क्लियर।
हाँ, इस तरीके। डी यहाँ पे, डी यहाँ पे कांस्टेंट है। D, what is D here? D is a constant, D is a constant.
कौन सा?
Clear हो गया?
क्लियर।
और अभी आपने ऊपर देखा था कि अगर डी की वैल्यू जीरो हो जाएगी, यहाँ पे देखिए आपने डी की वैल्यू जीरो हो गई थी, इधर पे जीरो हो गया था, तो क्या बन गया था, r dot n equal to zero. मतलब वो किससे जा रहा था, ओरिजिन से। किससे जा रहा था, ओरिजिन से।
ओरिजिन।
तो यदि आप एक स्पेशल केस यहाँ पे बना सकते हैं कि if d equal to zero, this means plane passing through
Origin.
origin. Plane जो है ओरिजिन से पास होगा and your equation will be vector r dot n equal to zero. Clear है बेटा?
Clear.
ठीक है। जैसे मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे कि जैसे दुनिया भर में लाइन के कई इक्वेशन होते हैं, मगर लाइन जब आपके सामने आती है तो आपको इस रूप में दिखती है, a x plus b y plus c equal to zero. ये क्या होता है? ये स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ लाइन है या जनरल फॉर्म ऑफ लाइन है। बोलिए है कि नहीं है?
है।
जनरल फॉर्म ऑफ लाइन. और वैसे तो लाइन के बहुत सारे ढेरों टाइप इक्वेशन होते हैं, one point form, two point form, normal form, intercept form, parametric form, जमाने भर के फॉर्म होते हैं। मगर लाइन जब पहली नज़र में आपका लाइन से सामना होता है तो लाइन आपको ऐसी ही दिखती है। वो तो जब आप डिटेल स्टडी करते हैं तो आप जानते हैं कि अरे लाइन के ये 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 फॉर्म होते हैं। तो ऐसे ही प्लेन जब आपके सामने कभी आएगा तो आपके सामने इसी रूप में आएगा, vector r dot n equal to D. इसीलिए मैं इस फॉर्म को कौन सा फॉर्म बोल रहा हूँ?
जनरल।
जनरल फॉर्म। ठीक है भाई साहब, जनरल फॉर्म दिखावा इससे ही रहेगा।
हाँ।
Okay, so this is the general form of the plane. चलिए अब आते हैं बच्चों, अब ये तो खूब पढ़ लिया जनरल फॉर्म, अब आते हैं इसका कार्टेशियन बनाते हैं। क्या बनाते हैं इसका? कार्टेशियन। अब चलिए कार्टेशियन फॉर्म की पूरी पढ़ाई करते हैं। कार्टेशियन फॉर्म, तो पहला हमारे पास जो टॉपिक है वो है one point form of a plane, of a plane. तो वेक्टर की वैल्यूज पुट करते जाओ, कार्टेशियन अपने आप आ जाएगा। तो हमने ये एक प्लेन लिया था भाई साहब, लिया था बेटा। क्या सीन चल रहा था बेटा? ये एक किसी फिक्स पॉइंट ए से जा रहा था जिसका पोजीशन वेक्टर क्या था? Vector A. और बेटा ये जो था ये दूसरा वेक्टर अपने पास point vector P, P is the variable vector, vector R, और ये एक एन वेक्टर के परपेंडिकुलर था। This is the normal vector N, जिसका नाम मैंने दे दिया था आपको A I cap plus B J cap plus C K cap. ठीक है बेटा, इज इट क्लियर?
हाँ।
ओके, तो देखिए बेटा अब हम क्या ले रहे हैं, अब हमने इक्वेशन जो पढ़ा है बट उसके पहले हमें सबसे पहले पॉइंट वेक्टर। अब बेटा जो ए पॉइंट है डेफिनेटली इसके कुछ कोऑर्डिनेट होंगे, we can suppose x one y one z one, कुछ तो कोऑर्डिनेट होंगे ये की फिक्स कोऑर्डिनेट होंगे।
हाँ।
फिक्स को हम क्या मानते हैं? X one y one z one. और जो वेरिएबल पॉइंट वेक्टर पी होता है जो कहीं भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। आप जानते हो मैंने पहले ही बोल रखा है कि पी के कोऑर्डिनेट होते हैं x Y Z three D में। तो बेटा वेक्टर ए भी निकाल लेंगे हम। What is vector A? Small vector A की बात कर रहा हूँ। X one I cap plus y one J cap plus Z one K cap. Yes और नो?
बिल्कुल है। और बेटा आर वेक्टर भी निकाल लो अपने पास। आर वेक्टर इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा? X i cap plus y j cap plus z k cap.
ठीक है।
Clear?
हाँ।
Good. तो अब हमारे पास बेटा हम इक्वेशन इसका बनाने वाले हैं। तो हमारे पास वेक्टर फॉर्म क्या था? Vector r minus vector a dot n vector is equals to zero, ये था। तो वैल्यू पुट कर दो भाई, आर की जगह x i cap plus y j cap plus z k cap, minus खुलेगा तो सबको माइनस कर देगा, minus x one i cap minus y one j cap minus z one k cap dot n vector, n vector क्या है बच्चे? A i cap plus b j cap plus c k cap. बताइए है कि नहीं है?
हाँ।
इक्वल टू जीरो। मैंने सब कुछ रख दिया। अब मैं इसको कलेक्ट कर लेता हूँ। So it will be x minus x one i cap plus y minus y one j cap plus z minus z one k cap, right, dot a i cap plus b j cap plus c k cap, ये हो गया इक्वल टू जीरो।
हाँ।
अब बेटा मल्टीप्लाई करता हूँ मैं आई ए आई कैप का multiply x minus x one i cap के साथ, क्या हो जाएगा? A into x minus x one, because I cap dot i cap क्या होता है? वन होता है, बीच में डॉट इन्वॉल्व है तो आपको पता है सेम टू सेम वाले मल्टीप्लाई होते हैं, बाकी तो जीरो हो जाते हैं। Plus b times y minus y one plus c times z minus z one equal to कितना बेटा? जीरो। कोई दिक्कत है क्या?
नहीं।
तो दोस्तों ये हमारा बन चुका है one point of the plane, point form of the plane, है ना। This is the required equation of plane. Clear?
हाँ।
ठीक है, ओके। <clears throat> एक बात तो ये हो गई। अब देखो ये तो ठीक है। अब देखो अगर मैं इससे, ये मेरा कौन सा फॉर्म है बेटा? वन पॉइंट फॉर्म। कौन सा फॉर्म है बेटा?
वन।
One point form. हमने ऊपर <clears throat> उस इक्वेशन को प्रोसेस किया था, r minus a dot n को प्रोसेस किया था इक्वल टू जीरो को, और इसको प्रोसेस करके मैंने एक इक्वेशन निकाला था r dot n equals to d, याद आया?
हाँ।
ए डॉट एन बना था, एक लाइन और लिख दूं क्या? Minus vector a dot vector n equal to zero, so vector r dot vector n equals to vector a dot vector n. Okay, ये कांस्टेंट था, इसको डी बना लिया था हमने, vector r dot vector n equal to d, this is a constant. Clear? अब आइए यहाँ पे मैं इसको प्रोसेस करता हूँ और आपके सामने ये क्या था बेटा? स्टैंडर्ड फॉर्म था। क्या था ये बेटा? स्टैंडर्ड फॉर्म, है ना, वेक्टर, वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर सेंस में स्टैंडर्ड फॉर्म था।
हाँ।
और ये हमारा कार्टेशियन चल रहा है। देखिए यहाँ मैं इसको प्रोसेस करता हूँ, क्या होगा बेटा? ए इंटू एक्स हो जाएगा ए एक्स, और ये हो जाएगा a x one, right.
हाँ।
B into y हो जाएगा बेटा बी वाई, Minus b y one plus c into z हो जाएगा सी जेड और minus c z one equal to कितना? ज़ीरो। बेटा वेरिएबल वाली पार्टी आगे लिख लो a x plus b y plus c z ये सोनो बेटा ये अब ये बाकी सबको पीछे जान दो, minus a x one minus b y one minus c z one equal to कितना?
हाँ।
ज़ीरो। जैसे ये लास्ट में यहाँ एक कांस्टेंट बन गया था, उसको आपने डी ले लिया था, ऐसे सारा का सारा कांस्टेंट है यहाँ पे, क्या आप इसको डी ले सकते हो?
हाँ।
बिल्कुल ले सकते हो भाई, ये भी तो कांस्टेंट ही है ना, क्योंकि कुछ तो आएगा ना कांस्टेंट मल्टीप्लाई होके, तो अपने पास में क्या बन जाएगा बेटा, a x plus b y plus c z plus d equal to zero. Clear हुआ? तो ये क्या बन गया हमारे पास, ये बन गया हमारे पास standard form of a plane. क्या बन गया हमारे पास ये बेटा?
Standard form of plane.
Standard form of plane. मगर बेटा ये किस सेंस में है? कार्टेशियन सेंस में है। किस सेंस में है बेटा?
Cartesian.
Cartesian सेंस में है। क्लियर हो गया?
Clear.
हम्म। अगर आप यदि यही प्लेन किससे जाएगा? ओरिजिन से जाएगा। अगर यही प्लेन जो अपने पास निकला है, the equation of the plane is a x plus b y plus c z plus d equal to zero. बेटा if this plane passing through the origin zero zero zero, yes और नो, तो ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स क्या करेंगे? इसको सेटिस्फाई करेंगे, बिल्कुल करेंगे सेटिस्फाई। तो पुट कर दो बेटा, इक्वेशन नंबर वन ले लो। Now if this plane is passing through the origin, अगर ये प्लेन ओरिजिन से जाएगा तो ओरिजिन के कोऑर्डिनेट इसको सेटिस्फाई करेंगे। So this will become a into zero plus b into zero plus c into zero plus d equal to zero. Overall it become d equal to zero. Yes और no?
Yes.
D equal to zero.
Zero.
तो बेटा डी की वैल्यू वापस यहाँ पे रिप्लेस कर दो तो अपने पास क्या आ जाएगा? A x plus b y plus c z. D तो क्या हो चुका था? जीरो हो चुका था, तो इक्वल टू कितना हो गया बेटा? जीरो बन गया है। ये क्या है? ओरिजिन फॉर्म। कौन सा फॉर्म बेटा?
Origin.
हाँ, ओरिजिन से जाने वाले प्लेन का equation, this is origin form. Clear है यस की नो?
Clear.
और आपको याद होगा जब मैंने वेक्टर में पढ़ाया था तो इक्वेशन बताया था r dot n vector equal to zero.
Zero.
याद आया था मैंने इसको जीरो कर दिया था राइट साइड में, बिकॉज ए वेक्टर जीरो हो गया था तो सब कुछ खत्म हो गया था, हाँ या ना? बिकॉज ए वेक्टर क्या हो गया था? जीरो, तो ए से एन मल्टीप्लाई हो गया तो बेचारा जीरो हो गया था, तो इधर कुछ नहीं बचा था।
Zero.
क्लियर कि नॉट क्लियर?
Clear.
तो यहाँ पे r minus r dot n equal to zero, अगर आप यहीं से निकालना चाहते हैं तो भी भाई आइए पुट कर देते हैं। आर क्या होगा बेटा? X i cap plus y j cap plus z k cap.
हाँ।
N क्या होगा बेटा? बताया मैंने, नॉर्मल वेक्टर है, a i cap plus b j cap plus c k cap equal to zero.
ठीक है।
तो लो आ गया, ऐसे भी आ गया, ए का मल्टीप्लाई एक्स से हो जाएगा, a x plus b y plus c z equal to zero.
ज़ीरो।
मतलब जो डरने की बिल्कुल बात नहीं है। जो आपका वेक्टर फॉर्म है और कार्टेशियन फॉर्म, ये दोनों हाथ पकड़ के गाना गाते हैं, हम साथ साथ हैं, ठीक ना, इसलिए बिल्कुल एक जैसे चलेंगे, कोई गलत नहीं है। चलिए अब इसके बाद थोड़े से न्यूमेरिकल हैं, वो तो आप कर लीजिएगा, मैं आगे बढ़ता हूँ, न्यूमेरिकल अभी नहीं करा रहा हूँ, मैं बाद में कराऊंगा। याद रखिएगा ए बी सी क्या है, नॉर्मल वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो है। ऊपर ये वेक्टर की फॉर्म में दिया था ए बी सी, मैंने दिखाया था आपको, वेक्टर की फॉर्म में दिया था डायरेक्टली वेक्टर एन। तो ए बी सी क्या है, नॉर्मल वेक्टर के direction ratio. So what are A B C, A comma B comma C are direction ratios of normal vector. Normal vector clear हो गया, direction ratios of normal vector. एक छोटी सी बात मैं आपको यहाँ पे याद दिलाना चाहूँगा, आपके पास जो नॉर्मल वेक्टर है n vector, this is equals to A I cap plus B J cap plus C K cap. अभी आगे इसका इस्तेमाल होगा तब मैं आपसे पूछूंगा भी ये चीज़। A I cap plus B J cap plus C K cap, this is the normal vector. मैं आपसे ये कहूँ बेटा कि मुझे बताओ नॉर्मल यूनिट वेक्टर क्या होगा, तो एन कैप की डायरेक्शन, एन वेक्टर की डायरेक्शन में unit vector that will be n cap is equal to complete vector upon given vector, yes और नो, गिवन वेक्टर का mod. So it will be A I cap plus B J cap plus C K cap whole divided by under root A square plus B square plus C square. यही होता है कि नहीं होता? सो ये क्या बन जाएगा भाई साहब, ए आई कैप अपॉन में under root A square plus B square plus C square, C square plus B upon under root A square plus B square plus C square into क्या बन जाएगा, जे कैप। क्लियर है ना? आई कैप में थोड़ा साइड कर लूँ, हाँ, plus <clears throat> C upon under root A square plus B square plus C square, here it is K cap. Clear बेटा? सो ये एल है, ये एम है और ये क्या है, एन है। डायरेक्शन कोसाइंस याद आई आपको? सो बेटा एन कैप जो होगा that is equals to L I cap plus M J cap plus N K cap, क्योंकि ये एल बन जाता है, ये एम बन जाता है और ये क्या बन जाता है, एन बन जाता है। तो ये L I cap plus M J cap plus N K cap, ये अपना नॉर्मल की डायरेक्शन कोसाइंस है। क्या है डायरेक्शन कोसाइंस। चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> अब मैं यहां पे आपको अगला फॉर्म पढ़ा रहा हूं बेटा। अगला फॉर्म है आपके पास में the vector equation of a plane passing through a point A and parallel to B and C. ठीक है ना, देखिए हम्म, कुछ इस तरीके से हेडिंग डालूं, vector equation of a plane passing through a point Passing through a point, क्या है पॉइंट भाई? वेक्टर ए, इसका पोजीशन वेक्टर है vector A, okay, and parallel to, parallel to two given vector, vector B and vector C. देखिए कैसे समझिए इसको, कैसे होगा ये बेटा। ये अपने पास एक प्लेन है, ये अपने पास एक प्लेन है, ये एक गिवन पॉइंट से पास हो रहा है बेटा। ये एक पॉइंट है ए, इसका पोजीशन वेक्टर है ए, बिल्कुल सीन वैसे ही है, यस और नो।
यस
ये है ए, पोजीशन वेक्टर है ए। यहाँ पे पॉइंट पी मान लो बेटा, जिसका पोजीशन वेक्टर है कितना बेटा? आर। कितना वेक्टर है? आर। अब ये कह रहा है कि ये जो वेक्टर है दो प्लेन के पैरेलल है, मतलब वेक्टर अपने अंदर दो प्लेन को रखे हुए है भाई, दो प्लेन के दो, दो सॉरी, ये जो प्लेन है अपना दो वेक्टर के पैरेलल है, मतलब प्लेन दो वेक्टर के पैरेलल। समझना इस लाइन को अच्छे से। ये अपना प्लेन है, दो वेक्टर के पैरेलल है, तो एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है। अब दोनों वेक्टर आपस में पैरेलल नहीं है, मगर प्लेन तो पैरेलल है ना।
हम्म
बताइए यस और नो। प्लेन के ऊपर तो आसानी से बैठे हैं ना ये दोनों वेक्टर। तो मान लीजिए एक वेक्टर ये गया, दिस इज वेक्टर बी, और एक वेक्टर ये गया, दिस इज वेक्टर सी। बताइए ये दोनों वेक्टर प्लेन में अच्छे से है कि नहीं है?
है
ये प्लेन में चिपके हुए हैं ना, तो प्लेन के पैरेलल है। प्लेन के क्या है?
पैरेलल
पैरेलल है। प्लेन को अगर फोड़ के जाते तो आप कहते कि हाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ऐसे आते ऐसे फोड़ के जाते, बट ये फोड़ के नहीं जा रहे हैं, ये प्लेन के ऊपर है, तो ये प्लेन के पैरेलल है। जैसे आप अपनी कॉपी में कोई लाइन बना दीजिए, कोई लाइन बना दीजिए, तो बताइए वो लाइन प्लेन के पैरेलल हुई ना, वो प्लेन को इंटरसेक्ट थोड़ी ना कर रही है, तो वो लाइन क्या हो गई?
हाँ
प्लेन के पैरेलल। क्लियर?
हाँ
अब मुझे बताओ बेटा कि अगर बी है और सी है तो बी और सी के परपेंडिकुलर प्लेन का वेक्टर क्या बी क्रॉस सी नहीं होता है?
है हाँ
मैंने सिखाया ना आप लोग को, होता है कि नहीं होता कि दो वेक्टर होते हैं उनके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो वेक्टर जाता है वो ए क्रॉस बी होता है। जब मैंने ए क्रॉस बी पढ़ाया था आपको, तो फिलहाल बी और सी है, तो बी और सी के परपेंडिकुलर क्या होगा? बी क्रॉस सी। तो अब मैं क्या लिख सकता हूं? मैं लिख सकता, अब बी क्रॉस सी बेटा इन दोनों के परपेंडिकुलर है, तो प्लेन के भी तो परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि वो दोनों प्लेन में ही तो बैठे हुए हैं, नहीं होगा क्या?
हाँ होगा
तो वो इसके भी तो परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये भी तो प्लेन में बैठा हुआ है, यस और नो?
यस
हाँ, क्लियर।
क्लियर
तो ये वेक्टर क्या बनेगा? ये वेक्टर बन जाएगा final minus initial, R minus A. So equation of plane बनेगा। कैसे बनेगा equation of plane? बेटा हमारा ये वेक्टर बन गया जिसका नाम है <clears throat> आर माइनस ए डॉट, ऊपर वाला वेक्टर कौन सा बेटा? बी क्रॉस सी, B cross C equal to zero. क्यों? क्योंकि ये प्लेन के अंदर है और ये प्लेन के नॉर्मल है, तो दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री बना? 90 डिग्री। तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना हो जाएगा? जीरो। समझ में आ गया? तो R minus A dot B cross C equal to कितना हो जाएगा? जीरो। बेटा ये कहलाता है आपका, इसको हम क्या कह सकते हैं? The vector equation of a plane passing through a point and parallel to vector B and vector C. मतलब कि एक तरीके से दो लाइंस को रखने वाला और एक पॉइंट से जाने वाले प्लेन का equation. Equation of a plane containing one point and two line. इसको आप ये भी कह सकते हो equation of a plane containing one point, one point that is vector A and two lines, and two lines कह लो या वेक्टर कह लो, कंटेनिंग टू वेक्टर कह लो, वेक्टर कह लो, कंटेनिंग टू वेक्टर, आगे लाइन भी कह देंगे, vector B and vector C. Clear हो गया? अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लें, उससे कुछ खास आपको हासिल होने वाला नहीं है, मगर फिर भी यहाँ पे किताब में सॉल्व किया गया है तो आप इसको कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा भाई साहब, vector R minus vector A dot, uh, B cross C equal to S zero दिया है, तो बेटा vector R dot B cross C minus vector A dot B cross C equal to zero. Okay, तो कुछ नहीं है, इधर आ जाएगा, तो vector R dot B cross C equal to vector A dot B cross C. कुछ होना जाना तो है नहीं, बट मुझे यहाँ पे याद आ गई किसकी, बॉक्स ए बी सी की, आपको भी याद आ गई होगी, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो vector R dot B cross C. बच्चों आपके काम का केवल ये वाला पॉइंट है, बस यहीं से होगा क्वेश्चन सॉल्व आपको। ओके, ये सब चीज़ें अपने आप को परेशान करेंगी बेवजह, क्यों याद रखो, वैसे इतना सारा काम है। क्लियर, एनी प्रॉब्लम? चलिए, <clears throat> तो ये हमारा हो गया भाई साहब एक वेक्टर, ठीक है, vector equation of vector form of a plane. अब हम इसका कार्टेशियन फॉर्म आपको बना के दिखाई देते हैं कि इसका कार्टेशियन फॉर्म कैसे होगा। इसका कार्टेशियन फॉर्म देख लीजिए कैसे बनेगा। आ, हमारे पास जो मेन इक्वेशन हमारा क्या आया है बेटा, vector R minus vector A dot B cross C equal to zero. अब आर माइनस ए क्या बनेगा यार, अब मैं बार बार बताते बताते थक गया हूं, अब आप लोग थोड़ी अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाओ। बेटा आर माइनस ए बढ़ेगा, बनेगा x minus x one I cap plus y minus y one J cap plus z minus z one K cap. बोलिए हाँ है ना, बनेगा कि नहीं बनेगा? अब वेक्टर बी और वेक्टर सी कौन है, दो वेक्टर हैं जो कि हमारे प्लेन में लाई कर रहे हैं।
जो कि हमारे प्लेन में लाई कर रहे हैं।
लाइन
तो वेक्टर बी मैं मान लेता हूँ, वेक्टर बी ये देखिए ऐसे बैठा हुआ है, ऐसे बैठा हुआ है, तो वेक्टर बी <coughs> किस रूप में आपको दिखाई देगा? वेक्टर बी आपको अपने डायरेक्शन रेशियोज के फॉर्म में दिखाई देगा। Suppose A one I cap, B one J cap और सी वन के कैप, बताइए ऐसे ही तो दिखेगा ना, और कोई तरीका तो है नहीं।
हाँ।
और वेक्टर सी भी ऐसे ही दिखेगा बेटा, A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. कोई दिक्कत की नो?
नहीं।
ओके, डॉट डॉट लगाया मैंने। बी क्रॉस सी कैसा बनेगा? जब बी पता है सी पता है तो बी क्रॉस सी में क्या दिक्कत है? खूब प्रैक्टिस है हमारी। I cap J cap K cap, यहाँ पे आएगा A one B one C one और यहाँ पे आएगा A two B two C two. Yes की नो?
यस।
इक्वल टू कितना?
ज़ीरो।
जीरो। ये देखिए, तो हमने कुल मिलाकर के ए दो वेक्टर हमारे, एक एक ये वाला पार्ट लेफ्ट वाला पार्ट ये लिख दिया और राइट वाला पार्ट बेटा हमने यूँ लिख दिया, लिख दिया।
हाँ।
अब बेटा जब आप इसको खोलो खालोगे तो I cap into this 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 B one C two B two C one बनेगा और फाइनली जाकर के आई कैप की लड़ाई होगी आई कैप वाले के साथ और कौन जा जाएगा, चले जाएगा एक्स माइनस एक्स वन। अब because I cap dot I cap one हो जाएगा और एक्स माइनस एक्स वन।
हाँ।
तो आप इसको डिटर्मिनेंट फॉर्म में कैसे लिख सकते हो बेटा? आई कैप के जगह I cap I cap one हो जाएगा और जाके पहुँच जाएगा कौन? एक्स माइनस एक्स वन, यहाँ वाई माइनस वाई वन और यहाँ जेड माइनस जेड वन। इधर पे A one B one C one और यहाँ पे A two B two equal to कितना हो गया?
C two. ज़ीरो।
जीरो। तो ये है दोस्तों हमारा Cartesian form of a plane passing through a point and having two vectors. Okay, having two vectors या हैविंग टू लाइंस, ठीक है ना? क्योंकि लाइंस भी बेचारे अपने डायरेक्शन रेशियोज तो लेके ही आएगी ना, कहाँ जाएगी? अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ ये प्लेन है और ये प्लेन किसी एक पॉइंट से पास हो रहा है, सपोज ए, और इसके अंदर एक पहली लाइन है vector R equal to vector A one plus lambda vector B one, तो बेचारे का डायरेक्शन रेशियो तो है हमारे पास, डायरेक्शन तो यही हुई उसकी, वेक्टर तो यही हुआ, यस की नो? और दूसरी लाइन बनेगी vector R equal to vector A two plus lambda vector B two, तो बेटा इसका डायरेक्शन भी हमारे पास क्या है? बी टू है। कोई दिक्कत की बात है क्या? तो कुल मिला के हम उस पर नज़र किस पे रखेंगे? हम डायरेक्शन रेशियो पे। तो ऊपर वाला direction ratio A one B one C one और नीचे वाला A two B two C two, that's it. तो बच्चों ये रहा हमारा कार्टेशियन फॉर्म, ये रहा हमारा Cartesian form equation of a plane passing through a point and having two vectors कह सकते हैं आप इसको, ठीक है। अब चलिए इसके करते हैं क्वेश्चंस।